हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये लेक्चर आपके चैप्टर प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन अर्थात Integration By Substitution का सेकेंड लेक्चर होने वाला है। I hope आप सभी लोगों ने इस चैप्टर के बिहाफ पर जो फर्स्ट लेक्चर है उसको ज़रूर से ज़रूर देख लिया होगा। नहीं देखा होगा तो इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, पहले उसको देख लीजिएगा तब इस पर कंटिन्यू करिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम इंटीग्रल का सेकेंड टाइप डिस्कस करेंगे और उसका यूज करते हुए कुछ स्टैंडर्ड इंटीग्रल फाइंड करेंगे। जैसे tan x का इंटीग्रेशन आज सभी हम लोग करना सीखेंगे, cot x का इंटीग्रेशन करना सीखेंगे, sec x का इंटीग्रेशन करना सीखेंगे और cosec x का इंटीग्रेशन करना सीखेंगे। सो लेक्चर बेहद इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट लेक्चर देखिएगा, कहीं पर भी स्किप मत करिएगा। आइए डियर स्टूडेंट्स, टाइप सेकंड यहाँ पर मैंने लिख रखा है। ये जो टाइप सेकंड है डियर स्टूडेंट्स, इसमें होता क्या है कि डिनोमिनेटर में एक फंक्शन लिखा होता है और न्यूमरेटर में उसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट अर्थात उसका अवकल गुणांक लिखा होता है। तो इस सिचुएशन में हम इसको किस तरीके से इंटीग्रेट करते हैं, मेथड सीख लीजिए। करते क्या है डियर स्टूडेंट्स, यहाँ लिख देते हैं सब्सटीट्यूटिंग। सब्सटीट्यूट करते हैं क्या, ये जो एफ एक्स है इसकी जगह पे डियर स्टूडेंट्स टी सब्सटीट्यूट कर देते हैं। ठीक है, सब्सटीट्यूट करने पर होता क्या है कि ये एफ डैश एक्स हो जाएगा और डी एक्स लिखते हैं इक्वल टू डी टी हो जाएगा। अब ऐसा करने से होता क्या है डियर स्टूडेंट्स कि ये एफ डैश एक्स और डी एक्स इस पूरे की वैल्यू क्या हो जाती है, डी टी हो जाती है। तो देयरफॉर हम यहाँ पर लिख देते हैं एफ डैश एक्स अपान, ठीक है, एफ एक्स, इसका जो इंटीग्रेशन था वो क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स डी की जगह पे डी टी, डी टी हो गया और एक्स को, इसको एफ एक्स को टी लिए हैं तो वन अपान टी और क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। वन अपान टी का इंटीग्रेशन डियर स्टूडेंट्स क्या होता है, log mod of t plus में सी। अब टी की वैल्यू रख देंगे तो log mod of f x और प्लस में सी, ये इसका डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो इस कंसेप्ट का हम सभी लोग यूज करते हुए इंटीग्रेशन बहुत ही आसानी से कर पाते हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाने का प्रयास करता हूं। जैसे सपोज करिए आपके एग्जाम में आ गया e to the power x upon one plus e to the power x का इंटीग्रेशन। ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन हम सभी लोग इसी लॉजिक का यूज करते हुए करेंगे। जरा ध्यान दीजिए कैसे। अब इसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट ये लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, इसलिए यहां पर हम लिख देंगे substituting one plus e to the power x is equal to t। इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे e की पावर x dx आएगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, dt। तो वही जो आपको सिखाया गया था वही काम यहाँ पर हो गया कि e की पावर x dx क्या हो गया, dt हो गया। देयरफॉर यहाँ e की power x upon one plus e की पावर x, ये इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपान टी और dt लिख सकते हैं। बातें समझ में आ रही होंगी आप सभी लोगों को। अब देखिए इसको जब सॉल्व करेंगे हमें तो क्या मिलेगा, लॉग मॉड ऑफ टी और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना मिलेगा, सी मिलेगा। तो लॉग मॉड ऑफ टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one plus e to the power x plus में सी, और ये डियर स्टूडेंट्स इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम सभी लोग इंटीग्रेशन करते हैं। जब न्यूमरेटर में मतलब अंश में हर का क्या लिखा होता है डियर स्टूडेंट्स, अवकल गुणांक लिखा होता है, तो इस तरीके से उसको सब्स्टिट्यूट करके हम लोग इंटीग्रेशन करते हैं। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। ठीक है, इसको मैं इरेज करता हूँ, फिर धीरे धीरे करके अभी चीज़ों को आप सभी लोग समझ पाएंगे। अब एक क्वेश्चन और मैं आपको कराता हूं इसके बिहाफ पर, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा किस तरीके से हम लोग यहाँ पर वर्क करते हैं और किस तरीके से इंटीग्रेशन हम सभी लोग यहाँ पर करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल और लेता हूँ डियर स्टूडेंट। जैसे देखिए लिखा है x cube upon one plus x to the power eight का इंटीग्रेशन। अब देखो इसको कैसे करेंगे हम, इसको लिखेंगे x की पावर थ्री, ओके, अपान में वन प्लस इसको x की पावर फोर का होल स्क्वायर लिखा जा सकता है। ऐसा हम क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि इस x की पावर फोर को t सब्सटीट्यूट करेंगे तभी x cube हमें मिलेगा। तो यहाँ क्या लिखेंगे dear students, substituting x to the power four equal to t, तो आएगा four x cube d x is equal to d t. This implies that x cube d x जो मिलेगा वो आपको कितना मिल जाएगा, one by four d t मिल जाएगा। अब ये सारी वैल्यूज ला करके हाँ जब पुट करेंगे तो आपको क्या मिलेगा जरा समझें। This implies that x cube upon one plus x की पावर फोर का होल स्क्वायर डी एक्स जो मिलेगा x cube d x one upon four d t, तो वन अपान फोर बाहर करिए और यहाँ हो जाएगा one upon one plus t square और डी टी। किसका इंटीग्रेशन करना रह गया आपका, one upon four one upon one plus t square और कितना डियर स्टूडेंट्स डी टी। सॉल्व करेंगे तो वन अपान फोर और यह आ जाएगा आपका टेन इनवर टी प्लस में सी, क्योंकि one upon one plus x square का इंटीग्रेशन टेन इनवर एक्स होता है। अब टी की जो वैल्यू थी उसको ला करके यहाँ पुट कर दीजिए, one upon four tan inverse x की पावर फोर प्लस में सी, ये जाकर के आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो आपको कुछ कुछ आइडिया लग गया होगा कि ये वाला लॉजिक यूज करके हम सभी लोग इंटीग्रेशन कैसे करते हैं। कुल मिलाकर के Integration By Substitution में आपको स्टैंडर्ड फंक्शन पहचानना होता है और देखना होता है कि किसको सब्स्टिट्यूट करने पर स्टैंडर्ड फंक्शन बन जाएगा। ठीक है, वही सब्स्टिट्यूट कर देते हैं और उसके बाद फिर वो सिंपलेस्ट फॉर्म में आप कह सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और उसका आसानी से इंटीग्रेशन हो जाता है। बस यही काम इसमें हमें करना होता है। I hope ये चीजें आपको समझ में आई होंगी। अब फोर स्टैंडर्ड इंटीग्रल हम सभी लोग यहाँ पर करेंगे। ठीक है, tan x का इंटीग्रेशन, cot x का इंटीग्रेशन, sec x का इंटीग्रेशन और cosec x का इंटीग्रेशन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा।
पहला इंटीग्रेशन करने चल रहे हैं हम, इंटीग्रेशन ऑफ tan x, है ना, ये एग्जाम में भी पूछा जाता है। Tan x का इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, अभी तक आपको tan x का इंटीग्रेशन नहीं पता है। Sec स्क्वायर x का tan x होता है ये पता है, लेकिन tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है ये भी आपको नहीं पता है, तो वो हम सभी लोग यहाँ पर फाइंड करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो tan x है इसको हम सभी लोग लिख सकते हैं sin x अपान में क्या लिख सकते हैं, cos x यहाँ पर हम लिख सकते हैं। अब देखो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर, यहाँ लिखते हैं सब्सटीट्यूटिंग, ध्यान देना सब्सटीट्यूटिंग, सब्सटीट्यूट करते हैं, क्या सब्सटीट्यूट करते हैं, cos x is equal to t, तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आएगा minus sine x d x is equal to d t. This this implies that sine x d x जो होगा वो कितना हो जाएगा, माइनस डी टी हो जाएगा। समझ में आ रही बात है। अब ये वैल्यू सब ला करके यहां पर पुट कर दीजिए। Therefore integration of sine x upon cos x का इंटीग्रेशन जब करेंगे तो क्या मिलेगा, अब sine x d x minus d t हो गया तो माइनस बाहर कर दे, कॉस एक्स को हमने क्या सब्सटीट्यूट किया है टी, तो वन अपान टी हो जाएगा और कितना हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान से समझिए, अब वन अपान टी का इंटीग्रेशन माइनस तो ये है ही log mod of t plus में क्या होगा डियर स्टूडेंट, सी हो जाएगा। बातें समझ में आ रही होंगी। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या log mod of one upon t plus c लिख सकते, क्योंकि यहाँ माइनस से माइनस अंदर जाएगा तो टी की पावर माइनस होगा तो वन अपान टी हो जाएगा। अब टी की वैल्यू रख दो आप लोग, टी की वैल्यू कितनी है, कॉस एक्स है, ध्यान समझिए सभी लोग। तो क्या लिख सकते हैं, minus log mod of cos x plus में c r log mod of one upon cos x रखेंगे तो कितना हो जाएगा, सेक एक्स प्लस में क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो इस चीज को आप सभी लोग हमेशा से ध्यान रखिएगा कि tan x का integration log minus log mod of cos x होता है या लॉग मॉड ऑफ क्या होगा, सेक एक्स होगा। इस चीज को आप सभी लोग हमेशा से क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। प्लस में लिखना है तो ये लिखेंगे, माइनस में लिखना है तो ये लिखेंगे। ठीक है, क्या रिजल्ट यहाँ पर आप सभी लोगों को मिल गया है, minus log mod of cos x r log mod of sec x plus में सी दोनों में ऐड किया जाएगा। ये इसका क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो आपने देखा कि tan x का इंटीग्रेशन कैसे किया गया, integration by substitution, substitution method जो होता है उसका यूज करते हुए हम सभी लोगों ने इसका इंटीग्रेशन किया है। अब ऐसे ही आइए हम लोग कॉट एक्स का इंटीग्रेशन भी यहाँ पर करते हैं और देखते हैं कि उसका रिजल्ट क्या आने वाला है। फिर इन सारे फार्मूलों का यूज करेंगे आगे चल के हम लोग एक्सरसाइजेज में। ठीक है, देखिए इंटीग्रेशन ऑफ कॉट एक्स, ठीक है। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, इस कॉट एक्स को हम लिख सकते हैं कॉस एक्स अपान में साइन एक्स, ठीक है, समझ आ रहा है। अब यहां पर भी वही सेम काम करेंगे, लिखेंगे substituting sine x is equal to t, है ना। जब साइन एक्स की जगह पे टी सब्सटीट्यूट करेंगे तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन कितना होगा, कॉस एक्स होगा, dx is equal to d t होगा। देख रहे हैं, तो कॉस एक्स dx क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, dt हो जाएगा और इंटीग्रेशन आसानी से हो जाएगा। Therefore integration of cos x upon में साइन एक्स, है ना, क्या होगा, cos x dx dt हो गया और साइन एक्स को टी लिए हैं तो वन अपान टी हो गया और क्या हो गया डियर स्टूडेंट्स, dt हो गया। अब वन अपान टी का इंटीग्रेशन कर लीजिए, वन अपान टी का इंटीग्रेशन कितना होगा, log mod of t plus c, ठीक है, log mod of t plus c, तो हो जाएगा लॉग मॉड ऑफ टी की वैल्यू कितनी है बताइए, साइन एक्स है तो यहां लिख दीजिए साइन एक्स प्लस में सी, या इसको आप चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं minus log mod of cosec x plus में सी, माइनस लग जाएगा, वही लॉजिक जो पिछले वाले में लगा था। तो ये भी इंटीग्रेशन आपको समझ में आ गया होगा कि कॉट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा। आसान है, चीज़ें समझ में आ रही होंगी आप सभी लोगों को। इसको नोट करिए, फिर हम सभी लोग करते हैं सेक एक्स और कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप सभी लोगों ने अभी तक लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ एक बार लेक्चर को जरूर से जरूर शेयर कर दीजिए। पता नहीं क्यों लोगों का इंटरेस्ट इस समय कम आ रहा है, तो आप सभी लोग रेगुलर रहिए और लेक्चर को शेयर करते रहिए जिससे स्टूडेंट्स को पता चले। और अभी से अगर आप सभी लोग तैयारी करते रहेंगे ना तो आगे चल के प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, वो है इंटीग्रेशन ऑफ सेक एक्स, ठीक है। सेक एक्स का इंटीग्रेशन हम सभी लोग कैसे करेंगे ये हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो सेक एक्स का जो इंटीग्रेशन है डियर स्टूडेंट्स, वो भी इंटीग्रेशन हम सभी लोग कैसे करेंगे, Integration By Substitution. इसके लिए क्या होगा डियर स्टूडेंट्स कि sec x plus tan x से न्यूमरेटर और denominator, sec x plus tan x से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई किया जाएगा। ऐसा करने से कोई इफेक्ट तो पड़ेगा नहीं, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, हम सब्सटीट्यूट कर देंगे। देखो कैसे लिखेंगे, substituting sec x plus tan x is equal to t. Sec x plus tan x की जगह पे हम टी सब्सटीट्यूट कर देंगे, ठीक है। अब जब टी सब्सटीट्यूट कर देंगे तो सेक एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है dear students, sec x into tan x होता है और tan x का सेक स्क्वायर एक्स होता है यहाँ पर dx होगा is equal to D T होगा। अब इसमें से आप देख पा रहे होंगे सेक एक्स कॉमन है और सेक एक्स कॉमन लेने के बाद यहाँ sec x plus tan x ही बचेगा, dx is equal to D T। अब आपको समझ आ गया होगा कि ऐसा क्यों किया गया, ऐसा सब्सटीट्यूशन क्यों किया गया और इस तरीके से मल्टीप्लाई क्यों किया गया, क्योंकि ये देखिए इतने की वैल्यू जो है, इतने की वैल्यू क्या हो गई, dt हो गई। तो देयरफॉर आप यहाँ कह सकते हैं कि ये जो आपके पास सेक एक्स इंटू, ध्यान समझिएगा, sec x plus tan x upon sec x plus tan x d x है, इसको हम नॉर्मली लिख सकते हैं वन अपान टी और डी टी। समझ आ रहा है? अब वन अपान टी का इंटीग्रेशन क्या होता है dear students, log mod of t plus में सी होता है। तो लिख देंगे लॉग मॉड ऑफ टी का मतलब क्या होगा बताइए, टी का मतलब होगा sec x plus tan x plus में सी, और ये इसका क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन हो जाएगा। समझ में आ गई होंगी बातें आप सभी लोगों को कि सेक एक्स का integration log mod of sec x plus tan x होता है। ठीक है, इस चीज़ को आप सभी लोग क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। इसमें थोड़ा सा चेंज वगैरह भी किया जाता है, लेकिन उसको हम सभी लोग यहाँ नहीं करेंगे, इसको ऐसे ही रहने दीजिए और इसी रूप में आप इसका फार्मूला याद रखिए, log mod of sec x plus tan x. अब हम लोग करेंगे अगला कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन। सेक एक्स का इंटीग्रेशन हो गया, अब हम लोग करेंगे कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन। एकदम ऐसे ही उसको भी हमें करना है, ध्यान से चीज़ों को समझते चलिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये लेक्चर डियर स्टूडेंट्स हो रहा है। ठीक है, इंटीग्रेशन ऑफ कॉसेक एक्स, ठीक है। अब इसको हम लोग लिखे कैसे करेंगे, देखिए इसमें भी वही काम करना होगा। कॉसेक एक्स लिखा हुआ है, इसमें cosec x plus cot x से मल्टीप्लाई करिए न्यूमरेटर को और किसको, डिनोमिनेटर को, ठीक है ना, मल्टीप्लाई कर दीजिए। और उसके बाद जैसे उसमें सब्सटीट्यूट किए थे वैसे इसमें भी आप सब्सटीट्यूट कर दीजिए। देखिए ध्यान से कैसे, substituting cosec x plus cot x is equal to t, समझ आ रहा है। डिफ्रेंशिएट करोगे तो आएगा minus cosec x into cot x, फिर माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, और लिखा जाएगा d x is equal to क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, डी टी हो जाएगा। अब इसमें से माइनस कॉसेक एक्स आप कॉमन ले लीजिए तो बचेगा कितना, cosec x plus cot x d x is equal to आपको मिल जाएगा डी टी। माइनस को उधर भेज देंगे, दिस इंप्लाइज दैट यहाँ आपको मिलेगा cosec x into Cosec x plus cot x d x is equal to minus d t. अब देखिए ध्यान से, वही जो हम सभी लोग चाह रहे थे उस तरीके से ये कन्वर्ट हो चुका है। इसके पूरे की जगह पे हम माइनस डी टी लिख सकते हैं। देयरफॉर यहाँ हम लिखेंगे इंटीग्रेशन ऑफ क्या, कॉसेक एक्स इंटू, ठीक है, cosec x plus cot x upon में cosec x plus cot x equal होगा वन अपान टी के माइनस बाहर और किसके डियर स्टूडेंट्स, डी टी के। ठीक है, समझ में आ गई बातें। अब हम इसको लिखेंगे minus log mod of t plus में सी, टी की वैल्यू यहाँ पर हम पुट कर देंगे तो आ जाएगा minus log mod of t का मतलब बताइए कितना, कॉसेक एक्स प्लस में cot x, cosec x plus cot x plus c. इस तरीके से ये हमारे जो फोर इंपॉर्टेंट फंक्शन थे उनका इंटीग्रल हम सभी लोगों ने यहाँ पर फाइंड कर लिया है कि उनका इंटीग्रेशन कितना आएगा। आइए इन सारे फार्मूलों को एक साथ हम सभी लोग यहाँ पर लिख लेते हैं और देखते हैं कि वो फार्मूले क्या-क्या हम सभी लोगों को मिले हैं, फिर आगे हम सभी लोग चर्चा करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप सभी लोगों ने अभी तक लेक्चर को शेयर नहीं किया है तो एक बार आप सभी लोग लेक्चर को शेयर जरूर से ज़रूर कर दीजिए। फोर इंपॉर्टेंट फार्मूले कौन-कौन से पढ़े आप सभी लोगों ने? Integration of tan x, tan x का इंटीग्रेशन आपको मिला है log mod of sec x, ठीक है, प्लस सी या माइनस में log mod of cos x plus में सी। ये पहला फार्मूला आपको मिला है, ठीक है। सेकंड जो आप सभी लोगों ने यहाँ पर फाइंड किया हुआ है लॉग कॉट एक्स का इंटीग्रेशन, और ये आया है आपका log mod of sine x, है ना, प्लस में सी, आर इसको minus log mod of cosec x plus में सी आप लिख सकते हैं। ध्यान समझते चलिएगा। उसके बाद थर्ड फार्मूला आप सभी लोगों ने यहाँ पे किया है integration of sec x. Sec x का हमें मिल, मिला है log mod of sec x और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना, tan x प्लस में सी हो गया। और नेक्स्ट फार्मूला हम सभी लोगों ने यहाँ पढ़ा है कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन, कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन वो है हमारा माइनस में log mod of cosec x plus में कॉट एक्स प्लस में सी। ये फोर नए फार्मूले भी हम सभी लोगों ने सीखा और इंटीग्रेशन का एक नया मेथड, एक नया तरीका भी हम सभी लोगों ने सीखा है। आई होप सारी बातें आप सभी लोगों को समझ में आ गई होंगी। अब हम नेक्स्ट टाइप के इंटीग्रल के बारे में डिस्कस करने चल रहे हैं। ध्यान से इसको आप सभी लोग समझ लिए होंगे। अब नेक्स्ट टाइप के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट टाइप के इंटीग्रल के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर धीरे धीरे करके हम लोग डियर स्टूडेंट्स एक्सरसाइज पे पहुंचेंगे। अभी ये जो फोर नए इंटीग्रेशन के फार्मूले आप सभी लोगों को मिल गए हैं, इनको आप सभी लोग नोट कर लीजिए और इसको आप सभी लोग लर्न भी कर लीजिएगा, क्योंकि अभी एक्सरसाइज में इसका यूज हम सभी लोग करेंगे। अगला टाइप देखिए डियर स्टूडेंट्स, अगला टाइप जो है हमारा वो है integration of f dash x upon f x की पावर में एन लिखा हुआ है। इस रूप का इंटीग्रेशन अगर होगा तो हम सभी लोग इसको कैसे करेंगे, तो ये भी बहुत ही आसान टाइप है। अभी एग्जाम्पल के माध्यम से भी आपको समझा दूंगा और इसको भी समझाने चल रहा हूं। देखो इसमें क्या है कि ये इसका अवकल गुणांक एफ एक्स जो है इसका अवकल गुणांक है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, क्या सब्सटीट्यूट करना है, एफ एक्स की जगह पे टी सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है। तो इसको करोगे तो आ जाएगा f dash x d x is equal to d t. तो f dash x d x d t हो गया। देयरफॉर हम सभी लोग इसको लिख सकते हैं कैसे, देखो एफ डैश एक्स अपान में, ठीक है, एफ एक्स और whole to the power n, ये क्या हो गया, जरा ध्यान देना आप सभी लोग, f dash x d x क्या हो गया, डी टी। तो वन अपान इसको हमने टी ले लिया तो हो गया टी की पावर एन हो गया और क्या हो गया डी एक्स डी टी हो गया। बात समझ में आ रही है। अब ये क्या होगा, टी की पावर माइनस एन ऊपर चला जाएगा और यहाँ डी टी हो जाएगा। आराम से t की power minus n plus one upon minus n plus one plus c कर देंगे और t की जो वैल्यू है वो ला करके यहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे, आसानी से इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो आइए इस टाइप का भी एक एग्जाम्पल मैं आप सभी लोगों को समझा देता हूँ कि कैसे हमें करना है। देखिए इंटीग्रेशन आप लिखा हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर अपान में x cube plus five whole to the power four का इंटीग्रेशन हमें करना है। तो इसमें यही लॉजिक लगेगा जो अभी मैंने आपको यहाँ सिखाया है। देखिए कैसे, यहाँ लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, क्या सब्सटीट्यूट करना, x की पावर थ्री प्लस फाइव की जगह पे t सब्सटीट्यूट करना। ध्यान समझिएगा। अब इस x क्यूब का डिफ्रेंसिएशन करोगे तो कितना आएगा, three x square d x is equal to कितना मिलेगा, डी टी। अब देखो three x square d x की जगह पे कितना हो गया, डी टी हो गया। देयरफॉर हम लोग क्या लिख सकते हैं, integration of three x square upon x cube plus five की पावर फोर, है ना, इसको हम लिख सकते हैं वन अपान टी की पावर फोर और डी टी आसानी से लिख सकते हैं। समझ में आ रही है बातें? अब इसको करेंगे तो ये हो जाएगा t की power minus four d t और सॉल्व करेंगे तो t की power minus four plus one upon minus four plus one plus में क्या हो गया, c हो गया। ध्यान समझ चलिएगा, सॉल्व कर लेंगे तो हो जाएगा t की पावर माइनस थ्री अपान में माइनस थ्री प्लस में c। अब t की जो वैल्यू थी वो ला के पुट कर दीजिए, कुल मिला के इसको माइनस वन अपान थ्री लिख दे और ये नीचे आ जाएगा तो कितना हो जाएगा यक्स क्यूब प्लस फाइव की पावर जो कितना था फोर था वो थ्री हो जाएगा और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा सी, यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो ये नेक्स्ट टाइप का आपका इंटीग्रल था और ये उसके बिहाफ पर एग्जाम्पल था। बाकी अभी हम सभी लोग एक्सरसाइज में और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और अलग टाइप के क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे धीरे धीरे करके, ठीक है। आ, सारी चीज़ें हमारी स्पष्ट होते हुए चली जाएंगी और आपको इंटीग्रेशन बहुत आसान लगने लगेगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है कि अगर Integration By Substitution आपको नहीं समझ में आया तो आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको होने वाली है, इसलिए Integration By Substitution को आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ लेना है। अगर कहीं कोई डाउट है तो उसको आप सभी लोग मुझसे ज़रूर से ज़रूर पूछ लीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से आप सभी लोगों को मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, नहीं तो आप सभी लोगों को कितना समझ में आ रहा है, कैसे क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर डियर स्टूडेंट्स बता दिया करिए, जिससे अगर किसी प्रकार की कोई कमी रह रही है तो उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में अपग्रेड कर दूं और आपको समझा दूं। अगला टाइप डियर स्टूडेंट जरा देख लीजिएगा। अगला टाइप है कि यहाँ एफ डैश एक्स लिखा होगा और यहाँ f x whole to the power n लिखा होगा। तो ये और वो दोनों सेम है, बस उसमें क्या था कि न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट दिया गया था, इसमें बस बगल बगल ही दे दिया गया है। तो जब बगल बगल ही दे दिया गया है तो देखिए कैसे हम सभी लोग इसको करते हैं। यहां लिखते हैं सब्सटीट्यूटिंग, ध्यान देना, सब्सटीट्यूट करेंगे क्या, f x is equal to t, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो f dash x d x आएगा जो कि क्या हो जाएगा डी टी। अब ये सारी वैल्यू यहां लाके रख दो, therefore integration of f dash x f x की पावर एन, इसको हम क्या लिख सकते हैं, f dash x d x को डी टी लिख सकते हैं, यहाँ टी की पावर एन और डी टी हो जाएगा। सॉल्व करेंगे तो होगा टी की power n plus one upon n plus one plus में डियर स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब आराम से हम सभी लोग यहाँ वैल्यू कर देंगे, जो टी है उसकी जगह क्या लिख देंगे, f x whole to the power n plus one होगा अपान में एन प्लस वन होगा प्लस में सी होगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन करके आपको दिखा देता हूं। जैसे यहां लिख दिया गया डियर स्टूडेंट्स कॉस एक्स और यहां लिख दिया गया sine x to the power five और हमें कह दिया गया इसका आप क्या करिए, इंटीग्रेशन करिए। तो देखो कितना इजी हो जाएगा। यहाँ हम लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, क्या सब्सटीट्यूट करेंगे, sine x to the power five, sine x is equal to t, differentiate करेंगे क्या मिलेगा dear students, cos x d x is equal to आपको कितना मिलेगा, डी टी मिलेगा। अब ये cos x d x ये रिड्यूस हो गया किसमें, डी टी में, तो देयरफॉर यहाँ लिखेंगे हम cos x और यहाँ sine x to the power five d x जो होगा ये हमें क्या मिले, cos x d x d t हो गया, तो यहाँ मिला आपको t की पावर फाइव और कितना मिल गया डी एक्स, डी टी मिल गया। बात समझ में आ रहा है। अब इसको आगे की तरफ सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा t की पावर सिक्स अपान में सिक्स प्लस में c, तो t का मतलब कितना है साइन x, तो आप लिख सकते हैं साइन सिक्स एक्स अपान में सिक्स प्लस में c, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के जितने भी इंटीग्रेशन आप सभी लोगों को देखने के लिए मिलेंगे उनको आप इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। <coughs> लगभग लगभग जितने टाइप के इंटीग्रेशन आप सभी लोगों की बुक में, आप सभी लोगों के सिलेबस में दिए गए हैं, उन सब को मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है। सारे के सारे इंटीग्रेशन को यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अब आपको करना है प्रैक्टिस, ठीक है। जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आप सभी लोग सॉल्व करेंगे उतने ही अच्छे तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो अभी इसको इरेज करते हैं, जितने भी फार्मूले आपको बताए हैं उन सारे फार्मूलों को आप सभी लोगों को लर्न कर लेना है। और अगर फर्स्ट लेक्चर को आप सभी लोगों ने मिस किया था तो फर्स्ट लेक्चर को आप सभी लोगों को ज़रूर से ज़रूर देख लेना है। बाकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर पाएंगे उतना ही अच्छे तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। जैसे जैसे देखिए इसी तरीके से एक क्वेश्चन और लिखा हुआ है, sine square x cos x का इंटीग्रेशन। और आपको बताया ना ये 2004 में क्वेश्चन आ चुका है। कैसे करा जाएगा बताओ, अभी जो बताया एकदम सेम वैसे ही तो होगा। क्या लिखेंगे यहाँ पर, sine x is equal to t substitute कर देंगे, ठीक है। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे तो क्या आएगा बताइए, cos x d x is equal to कितना आएगा डी एक्स, डी टी आएगा। Therefore integration of sine square x cos x d x, इसकी जगह पे cos x d x d t हो गया और इसको क्या लिख देंगे, टी स्क्वायर लिख देंगे और ये क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। अब टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन करेंगे तो टी की पावर थ्री बाई थ्री प्लस में कितना हो गया, सी हो गया। टी की वैल्यू ला करके यहाँ पर आप पुट कर दीजिए, टी का मतलब कितना है साइन एक्स, तो हो जाएगा साइन क्यूब एक्स अपान में थ्री प्लस में सी और इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, Integration By Substitution का सारा रूल मैंने आप सभी लोगों को समझा दिया है। अब नेक्स्ट लेक्चर में उन सारे क्वेश्चंस को मैं कवर करने का प्रयास करूंगा जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। फिर धीरे-धीरे करके आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से Integration By Substitution क्लियर हो जाएगा, इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। Integration By Substitution का फर्स्ट लेक्चर अगर आप सभी लोगों ने नहीं देखा है तो फर्स्ट लेक्चर जरूर से जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहां पर मैंने आपको बताया ना कि सब्स्टिट्यूशन क्या होता है, कैसे सब्स्टिट्यूशन किया जाता है और क्यों सब्स्टिट्यूशन किया जाता है, वो सारी बातें मैंने वहां आप सभी लोगों को बताया है और सिखाया है। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये जो क्वेश्चन वगैरह मैंने कराया है सब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तब तक के लिए आप सभी लोग इनको रिवाइज करिएगा और आपकी बुक्स में जो एग्जाम्पल्स है ना, उन एग्जाम्पल को सॉल्व करिएगा। देखो, जब आप कुछ क्वेश्चंस किए रहोगे, कुछ एग्जाम्पल्स किए रहोगे, तो उस सिचुएशन में आपको आइडिया रहेगा और हमारे साथ जब आप सभी लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको कुछ ज़्यादा ही आनंद आएगा और आपको चीज़ें ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आ जाएंगी। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। रेगुलर शाम को सात बजे आपके अप्लाइड मैथ्स सेकंड की क्लास चल रही है। आप खुद रेगुलर क्लास लीजिए और अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर शेयर किया करिए। अगर अभी तक आप सभी लोगों ने लेक्चर को शेयर नहीं किया है, लेक्चर आपको पसंद आया है तो लेक्चर को शेयर कर दीजिएगा, और अगर ज़्यादा पसंद आया है या जैसा भी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।